Hey guys, good afternoon. तो मैं रोहित एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल Jupiter Classes में। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम करेंगे सेट नंबर 14 अपना ACCOUNTANCY AND BOOKKEEPING का। इसमें भी हम लेजर को ही देखेंगे। ठीक है गाइस, एक सेट लेजर का हम कर चुके हैं, ये दूसरा सेट है लेजर का। तो बढ़ते हैं आज के पहले क्वेश्चन की तरफ, अपना बिना अपना टाइम वेस्ट ना करते हुए। क्वेश्चन नंबर 1 है हमारे पास, the column of ledger which links the entry with the journal is. अब लेजर का एक कॉलम होता है, ठीक है, लेजर अकाउंट का एक कॉलम होता है, इस तरह से कुछ लेजर होता है, ठीक है। यहाँ पे क्या होता है, क्रेडिट, सॉरी डेबिट, यहाँ पे होता है क्रेडिट, ठीक है। यहाँ पे डेट, यहाँ पे पार्टिकुलर, ठीक है, यहाँ पे होता है इस तरह जे एफ करके एक, ठीक है। फिर यहाँ पे होता है अमाउंट, इस तरह से एम, फिर ऐसे डी पी, फिर अमाउंट, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, आपको बताना है कि जो लेजर का जो कॉलम होता है, जो जर्नल के साथ जो कॉलम एंटर करता है, यहाँ पे मैंने आपको बता दिया क्या आंसर होगा इसका, जे एफ यानी कि जूनियर ये Journal folio कॉलम, ठीक है। ये देखो गाइस इसका आंसर है जे एफ कॉलम होता है, यानी कि इसको कहते हैं जे एफ को कहते हैं Journal folio कॉलम। इससे क्या होता है कि, अ, वहाँ पे वो पेज नंबर लिखा जाता है, ठीक है, जहाँ से उस एंट्री को उठाया गया है वो पेज नंबर यहाँ पे लिखा, लिखा जाता है। अगर बाद में चेक करना हो तो हम सीधा डायरेक्टली उस पेज पर पहुंच जाएं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं, putting on the credit side of an account. अगर हम जो क्रेडिट साइड जो है अकाउंट का, उसको कहाँ, अगर हमने कुछ डालना हो उसको किससे लिखते हैं, बीइंग टू बाई फ्रॉम। तो गाइस इसका आंसर है बहुत ही सिंपल है, अगर आपने पढ़ा होगा तो क्रेडिट साइड पे हम क्या लगाते हैं, बाई लगाते हैं, ठीक है। अब देखिए गाइस, अगर ये मेरा डेबिट साइड है, ये मेरा क्रेडिट साइड है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे 2 लगाऊंगा तो यहाँ मैं क्या लगाता हूँ, बाई लगाता हूँ, ठीक है। अगर इसे मैंने लगा लिया बाई कैश, ठीक है, टू परचेजेज, ठीक। डेबिट साइड में क्या लगाते हैं, याद रखना हमेशा, डेबिट साइड में 2 लगाते हैं, क्रेडिट साइड में लगाते हैं गाइस बाई, ठीक है। ये क्लियर है। बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन नंबर 3 की तरफ। कहता है कि nominal account having debit balance represent. तो ये मैंने कल भी आपसे कहा था कि जो नॉमिनल अकाउंट है, ठीक है, अब इसका डेबिट बैलेंस क्या होता है और क्रेडिट बैलेंस किस तरह से रिप्रेजेंट होता है? Income gain, expenses, losses, cash, assets. तो आपको बोलना है कि डेबिट बैलेंस जो है किस तरह से, किससे रिप्रेजेंट होता है, जो चार ऑप्शन दिए हैं इनमें से बताना है। तो क्या जिसका आंसर है हमारे पास ऑप्शन नंबर बी। तो क्या जिसका डेबिट साइड जो होता है, डेबिट ऑल एक्सपेंसेस, क्या होता है इसका जो हमारा बैलेंस होता है वो कैसे दिखाता है, डेबिट ऑल एक्सपेंसेस और लॉसेस, तो क्रेडिट ऑल प्रॉफिट या इनकम या गेन कुछ भी है, ठीक है। तो गाइस बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Account having credit balance is closed by return. अब हमें किस तरह से दिखाएगा कि हमारा क्रेडिट बैलेंस जो है वो क्लोज हो चुका है, उसे हम लिखते कैसे हैं? क्रेडिट बैलेंस आपको दिखाना है, ठीक है, उसे लिखते कैसे हैं? To balance C D, to balance B D, by balance C O, by balance C D है ये, ठीक है, बाई बैलेंस बी डी, ठीक है। तो गाइज इसका आंसर है हमारे पास बाई बैलेंस सी डी, याद रखेगा ये सी डी है, ठीक है, बाई बैलेंस सी डी, क्योंकि क्रेडिट साइड में लिखना है तो हम बाई ही लिखेंगे, ठीक है। तो चलते हैं आगे क्वेश्चन नंबर फाइव के। When the total of debit and credit are equal, जब हमारा टोटल जो है डेबिट और क्रेडिट का वो इक्वल आ जाए, इट रिप्रेजेंट, अब एक यहाँ पर क्या रिप्रेजेंट करता है, debit balance, credit balance, nil balance, current balance. अगर हमारा डेबिट साइड भी इक्वल है, क्रेडिट साइड भी, दोनों अगर हमारे पास इक्वल हैं, ठीक है, तो हमें क्या, हमें कौन सा बैलेंस शो करेगा वहां पे, तो इसका आंसर है हमारे पास नील बैलेंस। अरे भाई ये भी बराबर है तो ये भी बराबर है, बैलेंस किसी का बचा ही नहीं, तो वो क्या हो जाएगा यहाँ पे, नील बैलेंस हो जाएगा, ठीक है। देखते हैं question number six, which of the following account is increased by credit entry. अब जो ये आपके सामने ऑप्शंस दिए हुए हैं, इनमें से जो हमारा एक कौन सा अकाउंट है जो क्रेडिट, अगर हम क्रेडिट एंट्री करते हैं, ठीक है, तो इसमें से कौन सा अकाउंट जो है वो इंक्रीज होता है। सेल्स रिटर्न अकाउंट, क्या सेल्स रिटर्न अकाउंट इंक्रीज होता है, या हमारा बैंक ओवरड्राफ्ट इंक्रीज होता है, या हमारा गुडविल अकाउंट जो है वो इंक्रीज होता है, या हमारा परचेज अकाउंट जो है वो इंक्रीज होता है। तो गाइस इसका आंसर हमारे पास है बैंक ओवरड्राफ्ट। देखिए मैं आपको समझाता हूँ किस तरह से है कि हमारा अगर क्रेडिट एंट्री हमारी इंक्रीज हुई है, ठीक है, हमारा कोई अकाउंट है वो इंक्रीज हुआ, क्रेडिट एंट्री हमने की है, तो सेल्स रिटर्न जो है यहाँ पे हमने सेल्स को रिटर्न किया, यहाँ पे क्रेडिट एंट्री की बात ही नहीं होगी, ये कट हो जाएगा।
गुडविल अकाउंट जो है ये भी यहाँ पर नहीं होगा। परचेज अकाउंट भी किस तरह होगा, हमारी क्या है क्रेडिट एंट्री हुई है इसलिए ये भी नहीं होगा। तो बैंक ओवरड्राफ्ट, तो बैंक ओवरड्राफ्ट क्या होता है गाइस, अगर किसी बिजनेस का पैसा जो है बैंक में है, ठीक है, मान लीजिए कुछ पैसा है, मान लीजिए दो लाख है किसी बिजनेस का बैंक में, उसने वहाँ से क्या करा, दो लाख से वहाँ से उसने ज़्यादा निकाला, मान लीजिए उसने तीन लाख निकाला, तो बैंक ने उसे इसे एक लाख ज़्यादा दे दिया, जो एक लाख उसको ज़्यादा दिया उसे कहते हैं हम गाइस बैंक ओवरड्राफ्ट। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं, process of transferring the debit and credit items. जो प्रोसेस होता है किसको, डेबिट एंड क्रेडिट आइटम को ट्रांसफर करने का जर्नल से, ठीक है, उनके अपने अपने रिस्पेक्टिव अकाउंट्स में, to the ledger is termed, उसे हम क्या कहते हैं, ठीक है, इस, इस मतलब के डेबिट एंड क्रेडिट आइटम जो है जर्नल से अगर हम अलग-अलग उसके अपने अपने अकाउंट में लेजर में क्या करते हैं, ट्रांसफर करते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, उस प्रोसेस को क्या कहते हैं, बैलेंसिंग कहते हैं, पोस्टिंग कहते हैं, अरिथमेटिक कहते हैं कि एंट्री कहते हैं। तो गाइस बहुत ही सिंपल आंसर है इसका। इसका आंसर है गाइस हमारे पास पोस्टिंग। तो लेजर पोस्टिंग होती है, क्यों उसे क्यों उसे पोस्टिंग क्यों कहते हैं, क्योंकि हम जर्नल से उठाकर उसी एंट्री को हम कहाँ पे लिख देते हैं, लेजर में लिख देते हैं। ठीक है, इसे बैलेंसिंग नहीं कहते हैं बल्कि इसे कहते हैं गाइस पोस्टिंग। ठीक है, तो बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है। क्वेश्चन नंबर एट है गाइस हमारे पास, the account is a device, ठीक है, used by the accountant to record. अब एक अकाउंट जो है एक डिवाइस है जिसको एक अकाउंटेंट जो है रिकॉर्ड करने के लिए क्या करता है, यूज करता है। तो क्या है वो, increase, decrease, increase and decrease, none of the above. तो गाइस इसका आंसर है हमारे पास इंक्रीज एंड डिक्रीज। तो गाइस इंक्रीज एंड डिक्रीज जो है एक ऐसी डिवाइस है अकाउंट में, ठीक है, जो एक अकाउंटेंट जो है रिकॉर्ड करने के लिए इसको यूज करता है। देखो अगर हमारा इंक्रीज हुआ तो इंक्रीज लिखेगा, डिक्रीज हुआ तो डिक्रीज लिखेगा। ठीक है, तो देखते हैं अगला question, question number nine, which of the following item is not increase in the cash account. अब जो आपके सामने ऑप्शन दिए हुए हैं इनमें से कौन सी आइटम जो है ये कैश अकाउंट में इंक्रीज नहीं होती है। Purchase of twenty thousand, sale of fifty thousand, received cash from Ram ten thousand, credit sale of twenty thousand. आपको बताना है कि इसमें से कैश अकाउंट में को-, अ, कौन सी चीज़ इंक्रीज नहीं होगी। Which of the following item is not increase in the cash account. Cash account में से कौन सी चीज़ इंक्रीज नहीं होगी। तो क्या इसका आंसर है हमारे पास क्रेडिट सेल ऑफ ट्वेंटी थाउजेंड। अब यहाँ पे सेल जो हमने की है, ये हमने कौन सी सेल की है, क्रेडिट सेल, यानी कि उधारी में ये सेल की है, तो ये जो है हमारा, ये हमारा कैश अकाउंट में इंक्रीज नहीं होगा, ठीक है। हमने परचेज की है बीस हज़ार के पैसे दे दिए हैं, यहाँ भी कैश लगा है। अगर हमने सेल की है पाँच हज़ार की, अगर हमने सेल सिंपल की है तो कैश, कैश से ही की है। अगर हमने कैश रिसीव किया है राम से दस हज़ार का, ठीक है, वहाँ भी हमारे पास कैश आया है, लेकिन यहाँ पे सेल जो है ये क्रेडिट सेल हुई है बीस हज़ार के, तो ये कैश अकाउंट में यहाँ पे इससे कैश अकाउंट हमारा इंक्रीज नहीं होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन जो है हमारा, book of account when transaction related to particular person and things are recorded. अब वो हमारा ऐसा बुक ऑफ अकाउंट है जब हमारी ट्रांजैक्शन जो है किसी पार्टिकुलर पर्सन या चीज़ से क्या की जाती है रिकॉर्ड करके, उसे हम क्या कहते हैं, journal ledger, sorry journal, general journal, trial balance, journal ledger, worksheet. तो गाइस इसका आंसर है वो बुक का अकाउंट जहाँ पे ट्रांजैक्शन किसी पर्टिकुलर पर्सन या चीज़ पे रिकॉर्ड होती है, उसे हम कहते हैं गाइस जर्नल, सिंपल जर्नल कहना इसे आप, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आज की वीडियो हमारी ख़त्म होती है। दस क्वेश्चन हम यहाँ पे कर चुके हैं आज के। तो गाइज मैंने आपसे कल ही कहा था कि अपनी, अपनी स्पीड को एक्सेलरेट करेंगे, क्वेश्चन हम इंक्रीज़ करेंगे जैसे ही हमारी कोई नोटिफिकेशन आ जाती है, ठीक है। तो हम अपने क्वेश्चन को क्या करेंगे, थोड़ा इनको इंक्रीज़ करेंगे, तब तक दस क्वेश्चन रहेंगे हमारे, ठीक है। वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। Thank you, God bless you all.